जो लिखा है जो लिखा है कभी वो मिटेगा नहीं , एल एमा किसी से डरेगा नहीं और लाग तस्वीर खिचो लो बंकिन के तुम लाग तस्वीर खिचो लो तुम के तुम हुसन यूसुफ किसी रूप लेगा नहीं सलसल और आपनों के महबते हैं जो खीच के लिए आती है यकीन जानिये मैं नहीं आने वाली थी लेकिन तविद बहुत खराब है लेकिन यही है कि मैंने पहले भी कहा था कि तुमारे पास आई हूँ मैं आऊंगी यह वादा है कि तुम से उम्र वर चाहत निभाने का इरादा है भले मजबूर हूँ मसरूफ हूँ बीमार हूँ फिर भी महबत खीच लाती है कि उसमें दम ज्यादा है आपनों की महबतें दुआएं नवाब सहाब आपका खुलूस इजदत अफजाई मुस्तफा कमाल सहाब मैं शायद मेरी बड़किस्मती होती अगर मैं नहीं आती बहराल मैं ज्यादा वक्त नहीं लूँगी लिस्ट भी लंबी है मैं लेकिन एक बात एक एना चाहूँगी कि बीमार हूँ इसका मतलब ये मत सोच येगा क्या सोच रहे हैं कि महबत सुनाऊंगी क्या सोच रहे हैं क्या सोच रहे हैं कि महबत सुनाऊंगी आदत के मुताबिक में बगावत सुनाओंगी क्या बात है क्या सोच रहे हैं कि मुहबबत सुनाओंगी आदत के मुताबिक में बगावत सुनाओंगी जुमलों का पिटारा है न वादों का पिटारा नेता नहीं हो सिर्फ हकिकत सुनाओंगी अभी तो आपने सुना भी नहीं बहुत पुबारक हो बहुत बहुत शुक्रिया मैंने कहा यहां मुझे अम्मी अब्बू भाई बहन खांदान पूरा मिला बस समझे घर नहीं है लेकिन बहुत सारे घर है यहां पर मेरे और यह भाई आगया जी बहुत बहुत शुक्रिया ये तो महबतों का शेहर है देखिए कुली कुतुप शाह भानमती से अगर इश्क ना करते तुम्ही बताओ बस पाता क्या शेहर है एधराबाद तो ये तो मुहबतों का शहर है क्या बात है शुक्रिया शुक्रिया लता साहिबा आप तो शेर नाभी पड़ें सिर्फ खड़ी रहें तो लोग तो आप पर मुहबत निचावर करते रहें नहीं देखिये मैं बीच में उस घजल को अधूरा छोड़ के एक बात कहना चाऊंगे कि मेरी तो कुछ भी तारीफ नहीं है जो भी फोटो खिच रहें जो भी कर रहें खिचवाई जारी हैं जो भी महबते हैं हम लोग कुछ भी नहीं है और आज कल फोटो खिचाने का तो चलन भौत और आपको पता सबसे ज़्यादा किस का है खिच रहें एक बहुत अच्छी निजामत आप कर रहे हैं सुनिए तो मैंने एक बात कहने की कोशिश की है कि जो लिखा है गजल भी प्य किसी से डरेगा नहीं और लाग तस्वीर खिचवालो बंठन के तुम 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 लाग तस्वीर खिचव पालो बंठन के तुम उसने यूसुफ किसी को मिलेगा नहीं उसने यूसुफ किसी को मिलेगा नहीं तो जी आप क्या सोच रहे हो के महबत सुनाओंगी बीमार हो तो क्या हुआ क्या सोच रहे हो के महबत सुनाओंगी आदत के मताबिक में बगावत सुनाओंगी, जुम्लों का पिटारा है न वादों का पिटारा, नेता नहीं हो, सिर्फ हकीकत सुनाओंगी, और इसरो की बात हो, के मणिपूर की बात हो, मैं हिंद की बेटी हूँ, मैं भारत सुनाओंगी, और ये दौर, खराबी और खराबे का दौर है, ये दौर, खराबी और खराबे का दौर है, इस दौर में क्या खाग पशारत सुनाओंगी, और दम ठोक कर इस मंच से कहरे हूँ, सबकी मौजूदगी में कि मैंने किसी की नकल नहीं की है सुखन में, मैंने, मैंने किसी की नकल नहीं की है सुखन में, अंदाब थियरक्षं में ही इबारत सुनाओंगी, आदत के मताबिक मैं बगावत सुनाओंगी, जि महोथ बहुत शुक्रिया और चार मिस्रे सुना के एक नजम सुना रही हूँ पहले भी सुना थे लेकिन अभी फिर सुनाना चाहती हूँ क्योंकि एलेक्शन आने वाला है तो कहने की कोशिश किये मैसेज के दोर पे इरशाद बना दो लाक बुत उसके खुदा तो हो नहीं सकता बना दो लाक बुत उसके खुदा तो हो नहीं सकता वो अदना सा बशर उससे बढ़ा तो हो नहीं सकता सुनेगा सभी का वक्त आता है सभी का वक्त जाता है सभी का वक्त आता है सभी का वक्त जाता है सिंगा सन एक राजा का सदा तो हो नहीं सकता बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया सभी का वक्त आता है सभी का वक्त जाता है सिंगा सन एक राजा का सदा तो हो नहीं सकता और देखिए अभी मुझे आवाज आ रही थी मंच से वीज़ वीज़ में जाओ जाओ देखिए बड़ा ये तो खेर कुछ नहीं है मुशायरों में सब चलता रहता है हर जगे पढ़ते हैं तो मेरे लिए नहीं लेकिन दूसरे शोरा के लिए भी जो भी लेकिन जब आप शिश करती हूं कि मैं एक बात कहूं मैं शायरा हूं मैं बस शायरा हूं शायरा ही रहूंगी क्या बात है सियासत में होती तो कुछ और होती मैं बस शायरा हूं शायरा ही रहूंगी सियासत में होती तो कुछ और होती वफा भी ना होती हया भी ना होती मैं बस जूट होती औ कमजrick सुनेगा बाए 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 आप लोगי तरह से जवाब दे रही हूँ सुनेगा नवाब साथ सुनेगा कि दिया हुक्म जब खुद अल्हा ने करो मुलक से ये कहना तो बे मानी है मुसलिम है घ्दार क्या बात है कि जाओ मुल्क छोड़ कर जाओ कहां लिखा है संभिधान में पहले ये दिखलाओ कहां कहां लिखा है संभिधान में पहले ये दिखलाओ और हमने जिसमें आखें खोली वो है यही मिट्टी इस मिट्टी पे सजदा करती रब को मेरी पीड़ी अब सुनिए पैन कार्ड आधा परकार्ड सब यही बना है मेरा देश भारत पासपोर्ट पर यही लिखा है मेरा क्या के ने है बाबाबाब देश भारत पासपोर्ट पर यही लिखा है मेरा यही पड़े हम यही रहे हम उम्र यही पे गुजरी यही गुजारी जीस्त भले हालत बिगड़ी या सुद्री और यही हवाएं यही जमी और यही आसुमा मेरा यही हवाएं यही जमी और यही आसुमा मेरा वो सयाथ भी मेरा है के जो है बागमा तेरा सुने का वो सयाथ भी मेरा है जो हया बागमा तेरा जितना तेरा हक है उतना ही अधिकार हमारा दिया हमीने आजादी में इंकलाब का नारा दिया हमीने आजादी में इंकलाब का नारा चले गए जाने वाले हम कहीं नहीं जाएंगे हुब बल्वतनी का मतलब हम कब तक समझाएंगे हुपुल वतनी का मतलब हम कब तक समझाएंगे और सुनिए गा तेरे दावों से बढ़कर मेरा है एक ये नारा सारे जहां से अच्छा देखो हिंदूस्तान हमारा भारत में कितने आये भारत को गले लगाया जिसे लूट कर जाना था वो गया नहीं फिर आया सदियों पहले कौन गया और कौन यहां पे आया सदियों पहले कौन गया और कौन यहां पे आया किसने कितनी लूट मचाई कितना खून बहाया हम को इस से क्या लेना हम को इस से क्या लेना हम इन सबसे अंजान हमने जिसमें आखे खोली वो है हिंदूस्तान हमने जिसमें आखे खोली वो है हिंदुस्तान यहीं हमारे मका हैं देखो यहीं है कब्रिस्तान मुल्क हमारा हिंदुस्तान हम एले हिंदुस्तान हिंदुस्तानी सच्चा मुस्लिम दगा कभी न देगा यहीं जिएगा यहीं मरेगा यहीं दफन भी होगा यहीं जिएगा यहीं मरेगा यहीं दफन भी होगा तू जिसमें खुश मैं उसमें खुश यह है भाई चारा तू जिसमें खुश मैं उसमें खुश यह है भाई चारा सब धर्मों की इज़द करना यह है धर्म हमारा अगर सियासत धर्म तुमारा कर दो एक एहसान अगर सियासत धर्म तुमारा कर दो एक एहसान रहने दोना पहले जैसा मेरा हिंदुस्तान अगर सियासत धर्म तुमारा कर दो ये एहसान रहने दोना पहले जैसा मेरा हिंदुस्तान बच्चों को पढ़ने लिखने दो नफरत मत सिखलाओ राम राज लाना है तो बस इतना ही कर जाओ बुरा लगे या भला लगे मैं कह दू भाई जान जो तेरा भारत है न वो मेरा हिंदुस्तान क्या बात है बुरा लगे या भला लगे मैं कह दूँ भाई जान जो तेरा भारत है ना वो मेरा हिंदुस्तान और चाहे मारो चाहे काटो चाहे लेलो जान लाग सता ले ये उम्मत ना छोड़े हिंदुस्तान लाग सता ले ये उम्मत ना छोड़े हिंदुस्तान बहुत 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 शुक्रिया क्या केने हैं वाब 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 औरे कुछ और पढ़ दीजे लगी